Hello students, welcome to GeometrySchool. बच्चों, आज हम आपके सामने लेके आए हैं vidyagyan school से रिलेटेड एक बेहद इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। vidyagyan school के जो एंट्रेंस फॉर्म है, उनकी जो, जो उसका जो फॉर्म निकलता है वो उसकी विंडो अभी अवेलेबल है, बच्चे फॉर्म भर रहे हैं। लेकिन इस बार एप्लीकेशन फॉर्म में एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेशन इन्होंने किया है और वो सारी चीज़ें हम इसमें बताएंगे क्या उसका अपडेशन का फ़ायदा है। vidyagyan school आप जानते ही हैं, एच सी एल कंपनी जो उसको चलाती है। दो स्कूल्स हैं इसके, एक आपका बुलंदशहर और दूसरा वाराणसी, आपका दो जगह है ये। तो अब ये अब तक क्या था कि ज़्यादातर बच्चों की शिकायत रहती थी कि बाहर वाले बच्चे इसको फॉर्म को भर सकते थे। हमारे पास कमेंट आते हैं कि सर मैं भी विद्याज्ञान में अप्लाई करना चाहता हूँ, लेकिन क्या होता था सर, हमें मना करना पड़ता था।
मना करना सर, बिल्कुल।
हाँ
पहली बार ऐसा आया हुआ है कि जो अदर स्टेट के जो बच्चे हैं वो भी इसे फिल कर सकते हैं। और जैसे आपको सर ने बता दिया कि S L Hindustan computer limited का ही एक एनजीओ है, वो ही इसको चलाता है स्कूल को पूरा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ना सामने बिल्कुल साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ भी है कि अदर स्टेट के जो बच्चे हैं वो भी अदर स्टेट वाले भी भर सकते हैं इसको, ठीक है। ये पहली बार आया है, ये हमारे लिए सभी बच्चों के लिए खुशखबरी है। और जैसे सर ने बताया कि इसके दो स्कूल हैं, जो बुलंदशहर इसका मेन स्कूल है और दूसरा सीतापुर में स्कूल है। पहली बार इन्होंने नए बच्चों के लिए किया हुआ है, ठीक है। बाकी आप सर बताएंगे आपको उनकी।
देखिए भाई, यहाँ से जब इसको आप एडमिशन से अप्लाई करोगे तो आप क्लियर क्लियर देखोगे, एक तो ये हो गया आपका यूपी स्टेट स्टूडेंट्स और दूसरा क्या है अदर स्टेट स्टूडेंट्स। तो मींस अब ये पूरे भारत के जो बच्चे हैं वो यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। बहुत बड़ा स्कूल है। अगर मैं कहूँ तो सर मुझे लगता है आर आई एम सी तो सबसे बड़ा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, वो तो सर किंग है इन स्कूल्स का। लेकिन आर आई एम सी के बाद अगर कहें तो सर ये सैनिक से भी, कुछ sainik school से भी बेटर है सर ये।
बेटा सर, बस, बस सर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि जो sainik school के जो बच्चे हैं उनका तो लेवल ही अलग है, लेकिन मैं अगर इस स्कूल की बात करूँ तो सर कहीं ना कहीं ये स्कूल sainik school के बिल्कुल इक्विवेलेंट है। और सबसे मेन चीज़ है कि आजकल फाइनेंशियली हिसाब को देखते हुए तो मुझे लग रहा है ये कि फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें पढ़ाई होती है। और सबसे मेन चीज़ है इसमें कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई ये सिक्स लेवल से ही कराते शुरू कर करा देते हैं और अपनी ही इनकी खुद की कंपनी है उनमें ये उनको सेलेक्ट कर लेते हैं।
भाई देखिए सुबोध सर जो इतनी जानकारी दे, दे रहे हैं, इनके बहुत सारे बच्चे वहाँ से इन्होंने उनको तैयारी कराई थी, वो पढ़ रहे हैं और वहाँ से वो जॉब कर रहे हैं। बड़ी बड़ी सर से बात होती रहती है, भाई कोई बच्चा अगर कामयाब हो जाता है तो अपने गुरु से तो बात करता ही है, सर से बात होती है। सर अभी वो एक बच्ची बता रहे थे आप वहाँ।
हाँ सर, वो वो आ, ये जोया के पास में है सर, सम, संभल बीस किलोमीटर के आसपास है। वहाँ पे एक लड़की आ, जो थ्री मंथ्स में उसने हमारे यहाँ पे आ, आई थी, वो थ्री मंथ्स के लिए, आज वो सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ लड़की कमाती हैं और स्कॉर्पियो उसे लेने आती है, स्कॉर्पियो उसे छोड़ने आती है। बहुत बड़ी बात है सर मेरे।
देखिए भाई, ऐसे बिल्कुल ये मान के चलिए विद्याज्ञान भी एक ऐसा स्कूल है जहाँ से बच्चे पढ़ते हैं तो फिर एकदम सिलेक्शन, एकदम उसका जो करियर है, उसकी जो सक्सेस की गारंटी तय होती है। थोड़ा सा इसमें देखते हैं कि यहाँ पे जो विद्या ज्ञान वेरियस स्टेट से क्या इसकी प्रोसेस रहने वाली है इस बार। देखो ये इस इन्होंने फाइव पॉइंट्स को इन्होंने दिखाया है, one two three four five point. पहला क्या है, ये तो एनजीओ से पार्टनर करके भी फॉर्म भर सकते हैं। इंटरव्यू इसमें होता है भाई, इसमें ऐसा नहीं कि सेलेक्ट कर लिया, पहले प्रीलिम होता है, मेंस होता है, और प्रीलिम तो होता है आपका ऑफलाइन और मेंस आपका होता है ऑनलाइन, दोनों मोड में पेपर होता है। Register student to pen and paper exam होता है। विद्या ज्ञान में वो बैकग्राउंड वेरिफिकेशन होती है। साथ में देखो criteria for application lateral admission में, लेटरल एडमिशन का मतलब क्या हो गया आपका, जो आपके बाहर के स्टेट्स हैं वो बच्चे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर। सर देखिए आपने जैसे बताया कि भाई फाइनेंशियली जो कमजोर है वही वो वो भी इससे फायदा लेते हैं। देखना सर एक लाख वाला सर ये
सर रूरल के लिए जो बनाया है, जो गांव से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक लाख से जो इनकम है वो कम होनी चाहिए और जो अर्बन में आते हैं उनका टू लाख से कम होनी चाहिए। ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। इस सर उम्र इसमें टेन ईयर्स टू इलेवन, ठीक है, इसमें होनी चाहिए बॉयज़ के लिए।
उम्र क्या है सर? ठीक है,
गर्ल्स के लिए टेन टू ट्वेल्व होना चाहिए, ठीक है। पूरा ऐसा ही है जैसे navodaya vidyalaya के लिए कर दिया गया सर।
ये भाई देखो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखना। और 8 नवंबर सर इसकी डेट भाई 8 नवंबर, और आज कितनी है 5, तो मुझे लगता है इसकी फॉर्म की बिल्कुल लास्ट डेट चली हुई है। ऑनलाइन भी फॉर्म भर सकते हैं,
हाँ सर, ऑनलाइन, बिल्कुल ऑनलाइन के ही लिए सर। अदर स्टेट के बच्चे जो हैं वो सिर्फ ऑनलाइन ही भर सकते हैं।
हाँ ऑनलाइन भी, ऑनलाइन फॉर्म इसको भर सकते हैं भाई। अगर आप हमारे हॉस्टल के थ्रू जाना चाहते हैं तो ये जा सकते हैं, लेकिन मैं आपको उससे पहले इसका एक वो दिखाऊंगा। देखो भाई ये इसका ऑनलाइन फॉर्मेट है इस फॉर्म का भरने का। स्टूडेंट नेम कैपिटल लेटर में, किस क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप, सिक्स के लिए आ, तो उसके लिए आप देंगे यहाँ पे एड्रेस आपको देना है। देखो स्टेट दे रखे हैं आप, नागालैंड, मणिपुर, कहाँ से किस राज्य से आप बिलोंग करते हैं, सब स्टेट इन्होंने दे रखे हैं। क्लियर। मीडियम ऑफ एग्जाम, आप किस मीडियम ऑफ एग्जाम आपका रहना है, इंग्लिश है या हिंदी है। और ये आपका फोटोग्राफ लगाना है यहाँ पे, जेंडर आपको लिखना है, आधार नंबर आपको मैंडेटरी है देना, और आधार कार्ड भी आपको अपलोड करना जरूरी है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, कास्ट आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और ये पेरेंट्स की फिगर है, आपका एनुअल इनकम आपको देनी है, उसका सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा फिगर का, फादर नेम, मदर नेम और कॉन्टैक्ट डिटेल आपको ये सारी चीज़ें इसमें आपको देनी है। और ये आपका स्कूल का एड्रेस है। तो ये एक एप्लीकेशन फॉर्म है, आपको वहाँ से इसको देन भरना है पूरा। ऑनलाइन आप इसको भरते हैं, ऑफलाइन भी प्रोसेस, लेकिन अब ऑफलाइन मत भरना क्योंकि लास्ट डेट बिल्कुल नज़दीक आ चुकी है। अगर आप ऑफलाइन भरेंगे तो आपका फॉर्म नहीं होगा, आपका आपका एक्सेप्ट नहीं, नहीं पहुँच पाएगा, उसमें दिक्कत आ जाएगी। तो सर विद्या ज्ञान की तैयारी क्या हमारे यहाँ से भी आ...
बिल्कुल सर, बिल्कुल हमने पांच फॉर्म भरे हुए हैं बिल्कुल, आ, लेकिन वो एक्चुअली जो अदर स्टेट के लिए उनके लिए सिर्फ ऑनलाइन है, जो आ, हमारे यूपी स्टेट के लिए उनके लिए ऑफलाइन है।
ओके,
हमने भरवाया हुआ है और 18 दिसंबर का इसका पेपर है।
ये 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 सर ने बताया भी 18 दिसंबर इसकी एग्जाम डेट है। तो अभी भी जो बच्चे चाहते हैं हॉस्टल के थ्रू, क्योंकि हमारे यहाँ तो सर मंथली प्लान है, तो एक मंथ के लिए आइए और अपनी तैयारी करिए।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
आप हॉस्टल में ये नंबर है, इस नंबर को डायल करके, और भी हमारे जो ऑफिशियल नंबर है उन नंबर को डायल करके हॉस्टल के बारे में प्रॉपर इंक्वायरी लीजिए, विजिट करिए, और आप ये पाएंगे कि भाई यहाँ पे सारी की सारी के मंथली आपको चार्जेस मिलता है। ये हमारे इसकी बेस्ट बेस्ट चीज़ है। तो चलिए बच्चों जल्दी से फॉर्म भरिए। Thank you students.